हेलो दोस्तो नमस्कार इंडियन रेल मुसाफिट चैलर्ण में आपका स्वागत है दोस्तो आज की जो ट्रेन जानकारी है वो है वायजाइंग स्टील समता एक्सप्रेस के बारे में जो की विशाका पटनम से हजर निजामुदीन नई दिली तक चलती है वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपसे रिक्सप्रेस करूँगा कि अगर अभी तक आपनी मेरा चैनल जो है सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और पहला आइकन जरूर दबाएं आज की जो ट्रेन जानकारी है वो है वायजान स्टील समता सुपरफास्ट एक्सप्रस के बारे में इसे समता एक्सप्रस भी कहा जाता है यह जो ट्रेन है विशाका पटनम जंक्शन से हजर निजामुदीन नई दिली तक चलती है यानि के Monday और Friday को नहीं चलती यह जो train है 34 गेंटे 20 मिनट में विशाकापडम जंक्चन से हजर निजाम उदीन की दूरी कवर करती है और इसके तक्रीबन 41 स्टेशन से और 1915 किलोमेटर के करीब जो है यह distance कवर करती है इसकी average speed जो है इस route पे वो है 56 किलोमेटर पर आवर अगर हम बात करें इसके टाइप की तो यह सुपर फास टाइप की train है और इसमें 2nd AC, 3rd AC, Slipper Class और General Class के डिपे हैं इसमें ICF के normal coaches दिये गए हैं मैं अगर बात करूँ इसके ticket किराय के बारे में इसका जो मैं अभी आपको किराय बताऊंगा यह विशाका पटम जेंक्शन से हजर निजाम अदीन तक का समता एक्स प्रस का किराय बताऊंगा 2nd AC का जो किराय है वो है 2805 रुपई जिसमें GST चार्ज, Reservation चार्ज, Base Fair चार्ज शामिल होता है इसके लावा जर्नल अंडर्ज, डिबो का जो किराय है वो है 412 रुपई यह अपडेटिट किराय नहीं है, सही किराय जानने के लिए आप रेलवे की वेबसेट जिरुएफ़ करें इसके लावा समता एक्सप्रस में पैंट्री कार भी शामिल है जहां से आपको ट्रेन के अंदरी फूद फूसिल्टी प्रोवाइड की जाती है यह फूद फूसिल्टी के लिए आपको एक्स्ट्रा जार्जिस पे करने होते हैं टिकट के लावा भी तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को आगे बढ़ाते हैं और बात करते हैं स्टील समदा इक्स्प्रस के टाइम के बारे में दोस्तों यह जो ट्रेन विशाकापटम पूर्बान से रवाना हो जती है, इसका यहां पर बीस मिनट पर वह है और 14 क्लिमेटर की दूरी विशाका-पड़न जंक्शन से कवर कर चुकी होती है उसके बाद Het면 पारवती-पूरम स्टेशंड में सुबह 8 बच्प्श के 42 मिनिट पे और 8 बच्पे 44 मिनट पे वहाँ से रवाना हो जाती है इसका हमद रायगडा इसके रेOY कर शौला हो जाती है ी पैस यहां हो जाती जो है कवर कर चुकी होती है उसके बाद ये ट्रेन जो है सिंगापूरा सिंगापूरम रोड में पहुंचती है सुबा दस बजे और दस बच के दो मिनट पर वहां से रवाना हो जाती है इसका यहाँ पर दो मिनट का स्टॉप है और 194 किलोमेटर की यात्रा जो है ये कवर कर चुकी होती है उसके बाद ये ट्रेन जो है थेरू बली स्टेशन में पहुंचती है थेरू बली स्टेशन में ये सुबा दस बच के बारा मिनट पर पहुंचती है और दस बच के चौदा मिनट पे वहां से रवाना हो जाती है इसका यहां पर दो मिनट का स्टॉप है उसके बाद ये ट्रेन जो है अमबोडोला स्टेशन में पहुंचती है सुबा 11 बच के 13 मिनट पे और 11 बच के 15 मिनट पे वहां से रवाना हो जाती है इसका यहां पर 2 मिनट का स्टॉप है उसके बाद ये ट्रेन जो है नोरिया रोड स्टेशन में पहुंचती है इसका यहां पर दो मिनट का स्टॉप है, उसके बाद यह ट्रेंज जो है कैसिंगा स्टेशन में पहुंचती है, दोपहर के बारा बच के पांच मिनट पे और बारा बच के साथ मिनट पे वहां से रवाना हो जाती है, इसका यहां पर दो मिनट का स्टॉप है, तीन सो ग्यारा किलिोमेटर की यातरा जो है कवर कर चुकी होती है उसके बाद येट्रेंज यो है टितला गढ़ स्टेश में पहुंच ट है टितला गढ़ स्टेश्ट में आज़ एक बज़ के 43 मिनट पे दोपहर को पहुंशती और एक बज़ के 45 मिनट पे वहां से रवाना हो जाती है, इसका यहां पर दो मिनट का स्टाउप है। उसके बाद ये ट्रेज जो है बग बाहारा स्टेश में पहुँँची ये बाग बाहारा स्टेश में ये 2 बज के 35 मिन्ट पे पहुँची अर 2 जो है दुर्ग जंक्शन में पहुंचती है शाम के 5 बच के 55 मिनट पे और 6 बजे वहां से रवाना हो जाती है इसका यहां पर 5 मिनट का स्टॉप है और 564 किलोमेटर की यात्रा जो है कवर कर चुकी होती है उसके बाद यह ट्रेंज है राज नंद गाउं स्टेशन में पहुं पहुंचती है 8 बच के 5 मिनट पे और 8 बच के 10 मिनट पे वहां से रवाना हो जाती है इसका यहां पर 5 मिनट का स्टॉप है और 698 किलोमेटर की यात्रा जो है यह कवर कर चुकी होती है उसके बाद यह ट्रेंज हो है तुमसर रोड स्टेशन में पहुंचती है तुमसर मिनट का स्टॉप है उसके बाद यह ट्रेंज हो है महराष्ट में नाकपूर जंक्शन में पहुंचती है दो सॉरी दस बच के 25 मिनट पे और 10 बच के 50 मिनट पे वहां से रवाना हो जाती है इसका यहां पर 5 मिनट सॉरी दो मिनट का स्टॉप है उसके बाद यह बच के 7 मिन मिनट का सचाप है का स्डॉप है उसके पाँच बघा होगोग assemblä का स्टॉप है उसके बांच वह वहां से रवाना हो जाती है इसका यहां पर पांच मिनट का स्टॉप है उसके बाद यह ट्रेंज जो है ललितपूर जंक्शन में पहुंचती है ललितपूर जंक्शन में यह ट्रेंज जो है सुबाद बच के तरेपन मिनट पे पहुंचती है और आट बच के पचपन मिनट प पहुंचती है ग्यारा बच के 37 मिनट पे सुबा और ग्यारा बच के 42 मिनट पे वहां से रवाना हो जाती है इसका यहां पर पांच मिनट का स्टॉप है उसके बाद यह राजा की मंडी स्टेशन में पहुंचती है एक बच के 22 मिनट पे पहुंचती है और एक बच के 44 मिनट पे वहां से रवाना हो जाती है इसका यहां पर दो मिनट का स्टॉप है उसके बाद यह ट्रेन जो है समता एक्स्प्रेस उत्रपरदेश के आखरी स्टेशन मत्वरा जंक्शन में पहुंचती है दोपहर के 2 बच के 32 मिनट पे का और दो बच्ट के 35 मिनट पर से रवाना जाती है इसका यहां पर तीन मिनिट का स्टOP है उसके बाद वाइजाइंग स्टील सम्ता एक्सप्रेस जो है वो नई दिली के हज़र निजाम उदीन स्टेशन में पहुंचती है शाम के चार बच के 45 मिनट पे और 1910 किलो मेटर के करीब अपनी यात्रा समाप्त कर लेती है दोस्तों सम्ता एक्सप्रेस के तकरीवन 41 स्टेशन होते हैं और यह इस ट्रेन का नंबर है 2807 अगर आपको यह वाजाइंग स्टील सम्ता एक्सप्रेस की वीडियो जो है बसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जुरू करें ताकि यह information बाकी लोगों तक भी पहुंचती रहे अगर आपके पास कोई suggestions हैं इस चैनल के regarding तो comment करके जुरूर बताएं मैं उन सभी comments को सभी comments को पढ़ता हूँ और अगर आपके को suggestion मेरे को बढ़िया लगे तो मैं उसको जुरूर अपने चैनल में consider करूंगा और अगर अभी तक आपने मेरा चैनल जो है सब्सक्राइब निकिया तो सब्सक्राइब जुरूर कर ले और बेल आइकन जुरूर दबाएं ताकि आपको latest videos की notification मिलती रहे दोस्तों इसी तरह से मेरे चैनल को support करते रहे मैं आगे से और भी ज्यादा वीडियो बनाता रहूंगा और इस चैनल को subscribe करें और इस चैनल को जल्दी से जल्दी ज्यादा से ज्यादा बढ़ाएं अगर आप चाहते हैं कि आपकी कोई favorite topic या आपकी कोई favorite train पर मैं वीडियो बनाओ तो comment section में mention करके ज़रूर बताएं मैं उस पर वीडियो ज़रूर बनाओंगा बनाने की पूरी कोशिक करूंगा वैसे मेरी कोशिश है कि मैं हर train पर वीडियो बनाओं दोस्तों वीडियो को करी धन्यवाद आपका दिन शुब हो